आइए आज हम लोग स्टडी करेंगे अल्प विलेय लवणों की विलेयता SAMYAVASTHA, solubility equilibria of sparingly soluble salts. Sparingly का मतलब बहुत अल्प मात्रा में जो सॉल्व हो उसी को स्पायरिंगली सॉल्यूबल बोलते हैं, अल्प विलेय। तो इसको देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे कह रहा है कि हमें ज्ञात है कि जल में आयनिक ठोसों की विलेयता में बहुत अंतर रहता है। तो जो आयनिक सॉलिड हैं उनको अगर जल में डाला जाए और वो आयनित हो जाएं, तो वही कह रहा है कि जल में आयनिक ठोसों की विलेयता में बहुत अंतर रहता है, यानी बहुत ज़्यादा इनमें अंतर रहता है। इनमें से कुछ तो इतने अधिक विलेय जैसे कैल्शियम क्लोराइड हैं कि वे प्रकृति में आर्द्रताग्राही होते हैं तथा वायुमंडल से जल वाष्प शोषित कर लेते हैं। तो देखिए हमको पता होना चाहिए कि जो पानी होता है ये सार्वत्रिक विलायक है, यानी यूनिवर्सल सॉल्वेंट है। यूनिवर्सल सॉल्वेंट बोलते हैं सार्वत्रिक विलायक, यानी ज़्यादातर चीज़ें, मतलब लगभग सभी चीज़ें पानी में घुल जाती हैं, सार्वत्रिक का मतलब। तो घुलने की बात तो जो है वो है ही, मतलब अत्यधिक विलेय होती हैं। तो वही कह रहा है कि इनमें से कुछ तो इतने अधिक विलेय होते हैं जैसे कैल्शियम क्लोराइड कि वे प्रकृति में आर्द्रताग्राही होते हैं, यानी हाइग्रोस्कोपिक नेचर होता है, मतलब पानी को सोखने की क्षमता होती है। जैसे किसी चीज को अगर बाहर रख दिया जाए, जैसे नमक रख दो तो नमक गीला हो जाता है, यानी इसमें हाइग्रोस्कोपिक क्षमता है, आर्द्रताग्राही है, पानी को अपने अंदर सोखने की क्षमता है। तो वही कह रहा है वे प्रकृति में आर्द्रताग्राही होते हैं तथा वायुमंडल में जल वाष्प अवशोषित कर लेते हैं। कुछ अन्य जैसे लिथियम फ्लोराइड की विलेयता इतनी कम है कि इन्हें सामान्य भाषा में अविलेय कहते हैं। तो कुछ चीजें ऐसी हैं कि जो बहुत विलेय हैं। तो ये देखिए डायरेक्ट आपसे पूछा जा सकता है कि कौन अत्यधिक विलेय है कौन अल्प विलेय है। तो कैल्शियम क्लोराइड बहुत विलेय है और लिथियम फ्लोराइड अल्प विलेय है। तो इसको सामान्य भाषा में हम इतनी ज़्यादा कम विलेयता है लिथियम फ्लोराइड की कि इसे अविलेय कह सकते हैं, यानी इनसॉल्यूबल है। विलेयता कई बातों पर निर्भर करती है, जिनमें से मुख्य है लवण की जालक ऊष्मा यानी लैटिस एनर्जी।
तो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट कि जो सॉल्युबिलिटी है वो कैसे डिसाइड होगी, तो उसमें एक फैक्टर है कि जो भी साल्ट हम पानी में घोलेंगे तो उसकी लैटिस एनर्जी या लैटिस एंथैल्पी यानी जालक ऊष्मा तथा विलयन में आयनों की विलायक एंथैल्पी। तो विलयन में जो आयन होंगे तो उनकी विलायक एंथैल्पी, तो इसको भी अंडरलाइन कर लीजिए, वो पूरा और यहाँ तक अंडरलाइन रहेगा। तो दो चीजें निकल के आई, एक लैटिस एंथैल्पी जो हमारा साल्ट है और दूसरा, दूसरा विलयन में आयनों की विलायक एंथैल्पी। तो सॉल्युबिलिटी, सॉल्वेंट एंथैल्पी और एक है हमारा लैटिस एनर्जी। तो साल्ट के लिए लैटिस एनर्जी और जिसमें डाला जा रहा है, जैसे पानी है और नमक है हमारे पास, तो नमक के जो कण हैं उन कणों के आपस में इकट्ठा होने का जो कारण है वो कारण ये है कि उसके प्रत्येक परमाणु जो हैं, आइटम जो हैं NaCl के, वो आपस में चिपके हुए हैं। जो चिपके हुए हैं तो उनके बीच एक फोर्स लग रहा है, बल लग रहा है। तो बहुत सारे चूंकि आइटम हैं तो एक जाल जैसी संरचना बना लेंगे। अगर हम सारे फोर्स लगने वाले बलों को एक तरह से लाइन द्वारा इंगित करें तो जाल जैसी संरचना महसूस होगी। और चूंकि ये बल के द्वारा बंधे हैं तो इनको तोड़ने के लिए हमें ऊर्जा की जरूरत पड़ेगी और ऊर्जा ऊष्मा के रूप में दी जा रही है, इसलिए इसे जालक ऊष्मा कहते हैं। यानी हम जाल को तोड़ रहे हैं, जो आइटम्स हैं हमारे पास वो जिस बल से बंधे हुए हैं तो उसको तोड़ना चाहते हैं तो उसके लिए ऊर्जा की जरूरत पड़ेगी, और चूंकि वो ऊर्जा ऊष्मा के रूप में दी जा रही है तोड़ने के लिए, तो इसलिए उसको लैटिस एंथैल्पी बोलते हैं, लैटिस ऊष्मा। अब ये तो हो गई जो डाला जा रहा है, और जिसमें डाला जा रहा है तो नमक जो NaCl हम डाल रहे हैं तो ये हमारा सॉल्यूट हो गया, विलेय। और डाल किसमें रहे हैं, मान लीजिए पानी में डाल रहे हैं, यहाँ तो पानी ही लिया गया। तो जब पानी में हम डाल रहे हैं उसको, तो उसके जो हमारा सॉल्वेंट है, पानी है, जिसको हम विलायक कर रहे हैं, तो कितना अपने अंदर उस विलेय को घोलने की क्षमता है, उसे विलायक एंथैल्पी कहेंगे, विलायक एंथैल्पी। तो जाहिर सी बात है कि जो भी विलेयता है, ये विलेयता कितनी बातों पर निर्भर कर रही, दो बातों पे। जैसे इसको इस तरह समझिए कि हम आपको पढ़ा रहे हैं तो ये दो बातों पर निर्भर है कि आपकी स्थिति क्या बनेगी, आप डॉक्टर बनेंगे कि नहीं। दो बातों पर निर्भर है, एक आप पर निर्भर है, एक मुझ पर निर्भर है। इसी प्रकार कोई साल्ट है लवण, वो कितना टूटेगा पानी में, ये दो बातों पर निर्भर है, एक साल्ट पे निर्भर है, एक पानी पे निर्भर है। अब देखिए दो बातें जो हैं हमारे आपके बीच में, वो ये है कि मैं पढ़ा रहा हूं, आप कितना ध्यान से पढ़ रहे हैं, एक तो ये बात पर निर्भर करेगी। दूसरी बात, मैं कितना अच्छा पढ़ा रहा हूं, इस बात पर निर्भर करेगा। दो बातों पे। इसी प्रकार से किसी साल्ट को जब हम किसी विलायक में डालते हैं तो उसके जो आयन बनेंगे वो आयन बनने की प्रवृत्ति दो बातों पर निर्भर करेगी। एक तो साल्ट में जो आबंध है, बॉन्ड है, वो कितने पावरफुल हैं, उसी को लैटिस एनर्जी कह रहा है, लैटिस एंथैल्पी। और जो विलायक है उसमें घोलने की कितनी क्षमता है, वो विलायक एंथैल्पी कह रहा है। तो दो बातें यहाँ पर निकल के आ रही हैं। तो कह रहा है एक लवण को यानी साल्ट को विलायक में घोलने के लिए आयनों के मध्य प्रबल आकर्षण बल, जिसको जालक एंथैल्पी कहते हैं, से आयन विलायक अन्योन्य क्रिया करनी होती है। तो कहने का मतलब ये है कि जो भी साल्ट जाला डाला जा रहा है उनके मध्य जो प्रबल आकर्षण बल है, स्ट्रांग अट्रैक्शन फोर्स है, प्लस और माइनस चार्ज के बीच में, यानी प्लस कहाँ, नाभिक में जो प्रोटॉन है, माइनस कहाँ, जो इलेक्ट्रॉन है बाहर, तो परमाणु। अब दूसरा जो परमाणु उसके बीच भी ऐसे, तो इसे अन्योन्य क्रिया कह रहा है, यानी इंटरेक्शन जो है, इंटरेक्शन वाली रिएक्शन जो है उसको जो है बैलेंस करना होता है। तो वही कह रहा है कि एक लवण के विलायक में घोलने के लिए आयनों के मध्य प्रबल आकर्षण बल यानी जालक एंथैल्पी से आयनन विलायक एंथैल्पी क्रिया अधिक होनी चाहिए। तो आयनन विलायक एंथैल्पी जो है, यानी जो विलायक है हमारा, इसमें तोड़ने की क्षमता जो है वो विलायक एंथैल्पी है, वो ज्यादा होना चाहिए। किससे? जालक एंथैल्पी, यानी जो लवण है जो टूट, जिसको तोड़ रहे हैं उसकी ऊर्जा कम होनी चाहिए, तोड़ने वाले की ज्यादा होनी चाहिए, तभी ये बात बनेगी कि वो टूटेगा। जैसे हम पढ़ा रहे हैं तो हमारा ज्ञान आपसे ज्यादा होना चाहिए, तभी हम ज्ञान को आपके अंदर ट्रांसफर कर पाएंगे।
तभी आपको कुछ प्राप्त हो पाएगा। तो इसी प्रकार है कि जो तोड़ने वाला है यानी विलायक है, उसकी विलायक एंथैल्पी लैटिस एंथैल्पी यानी जालक एंथैल्पी से ज़्यादा होना चाहिए, तभी वो घुल पाएगा। आप देखिए आगे कह रहा है कि आयनों की विलायक एंथैल्पी को विलायकीयन के रूप में निरूपित करते हैं जो सदैव ऋणात्मक होती है। तो ध्यान दीजिए कि आयनों की जो सॉल्युबिलिटी एंथैल्पी है, सॉल्वेंट एंथैल्पी है, इसको विलायकीयन के रूप में प्रदर्शित करते हैं। अब इसको थोड़ा इंग्लिश में देख लेते हैं। The solvation enthalpy of ion is referred to in term of solvation. तो विलायक एंथैल्पी जो है उसको सॉल्वेशन भी बोलते हैं। हिंदी में बोल रहा है विला का विलायकीयन, तो सॉल्वेशन इसको बोलते हैं, और विलायक एंथैल्पी को सॉल्वेशन एंथैल्पी। तो केवल सॉल्वेशन यानी विलायकीयन कह दे रहा है बस। जो सदैव ऋणात्मक होती है, ध्यान दीजिए निगेटिव होती है। क्यों? जैसे हमने गिब्स फ्री एनर्जी पढ़ा था तो उसमें यह पढ़ा था कि अगर कोई क्रिया स्वतः परिवर्तित हो रही है, ऑटोनोमस है, ऑटोमेटिक चेंज हो रहा है, ऑटोमेटिक प्रोसेस हो रहा है, तो उसके लिए डेल्टा जी यानी गिब्स फ्री एनर्जी निगेटिव थी। तो इसी प्रकार से अगर विलायक एंथैल्पी यानी सॉल्वेशन एंथैल्पी या सॉल्वेशन जिसको कह रहा है वो निगेटिव होगी, तभी सॉल्यूबल होगा कोई साल्ट किसी सॉल्वेंट में। आता है विलायकीयन प्रक्रिया में ऊर्जा मुक्त होती है। जाहिर सी बात है कि ऋणात्मक है अगर, तो ऋणात्मक का मतलब ये है कि कमी, कमी का मतलब क्या है कि कुछ चीज बाहर निकल गई है, तो उस कमी की वजह से ऋण चिन्ह द्वारा लिखते हैं निगेटिव से, और निगेटिव का मतलब ही है कि एनर्जी बाहर मुक्त हुई है, यानी सॉल्वेशन प्रक्रिया में ऊर्जा मुक्त होती है। ये महत्वपूर्ण। आप देखिए विलायकीयन यानी सॉल्वेशन ऊर्जा की मात्रा विलायक की प्रकृति पर निर्भर करती है। अब सॉल्वेंट कैसा है इस बात पर निर्भर करेगा सॉल्वेशन एनर्जी। आध्रुवीय यानी सहसंयोजक विलायक में विलायकीयन एंथैल्पी की मात्रा कम होती है, जो लवण की जालक ऊर्जा को पराथव यानी ओवरकम करने में सक्षम नहीं है। तो ध्यान दीजिए कि जितने नॉन पोलर या कोवैलेंट कह सकते हैं कंपाउंड हैं, उनमें क्या होता है, सॉल्वेशन एनर्जी कम होती है। वैसे भी हमने पढ़ा है कि जितने भी हमारे ऑर्गेनिक कंपाउंड हैं उनमें सहसंयोजक बंध पाया जाता है। और सहसंयोजक बंध पोलर बंध आबंध यानी आयनिक आबंध से कमजोर होता है। तो जाहिर सी बात है कि जो कमजोर होगा उसको तोड़ने में ऊर्जा भी कम लगेगी, इसीलिए सॉल्वेशन एंथैल्पी इनके लिए कम होती है। आगे कह रहा है परिणाम स्वरूप लवण अध्रुवीय विलायक में नहीं घुलता है। तो इससे क्या होता है कि जो साल्ट होता है वो अध्रुवीय विलायक में नहीं घुलता है। जाहिर सी बात है साल्ट के लिए लैटिस एनर्जी यानी जालक एंथैल्पी ज्यादा है। अब अगर विलायक यानी सॉल्वेंट हमारा अध्रुवीय है, नॉन पोलर, तो उसका सहसंयोजक जो ये सॉल्वेंट एंथैल्पी है वो कम होगी। जाहिर सी बात है कम होगी तो ये जाल को नहीं तोड़ पाएगा, क्योंकि साल्ट की जालक एंथैल्पी ज़्यादा है, तो अध्रुवीय विलायक में लवण नहीं घुल पाएगा। सीधी सीधी बात है। यदि कोई लवण एक सामान्य नियम से जल में घुल सकता है तो इसकी विलायकीय एंथैल्पी लवण की जालक एंथैल्पी से अधिक होनी चाहिए। तो ध्यान देना है कि यदि कोई लवण किसी विलायक यानी सॉल्वेंट में घुल सकता है तो यह बात महत्वपूर्ण है कि उसकी सॉल्वेशन एनर्जी जो सॉल्वेंट की है एंथैल्पी, वो लैटिस एंथैल्पी से ज़्यादा होनी चाहिए, तभी उसके जाल को तोड़ पाएगा। ताकतवर है तभी तो तोड़ पाएगा। प्रत्येक लवण की एक अभिलाक्षणिक विलेयता होती है जो ताप पर निर्भर करती है। तो ध्यान दीजिए कोई साल्ट होता है तो उसकी जो सॉल्युबिलिटी है कैरेक्टरिस्टिक वो टेम्परेचर पर डिपेंडेंट है, इसीलिए बार बार ऊष्मा शब्द इस्तेमाल हो रहा है। जालक ऊष्मा कह रहा है, जालक एंथैल्पी, ऊष्मा शब्द ताप से संबंधित है क्योंकि जो विलेयता है वो टेम्परेचर पर निर्भर करती है, इसीलिए एंथैल्पी के टर्म में चीजें बताई जा रही हैं। प्रत्येक लवण की अपनी विशिष्ट विलेयता होती है, यह ताप पर निर्भर करती है। हम इन लवणों को इनकी विलेयता के आधार पर तीन वर्गों में विभाजित करते हैं। तो सॉल्युबिलिटी के आधार पर देखिए विभाजित किया जा रहा है, सॉल्युबिलिटी के आधार पर विभाजित कर रहे हैं। वर्ग फर्स्ट क्या है, विलेयता जिनकी 0.1 मोलर से ज़्यादा हो। दूसरा कम विलेय जिनकी विलेयता 0.01 से कम या 0.1 मोलर से कम हो, नहीं विलेयता 0.01 से ज़्यादा और 0.1 एम से कम हो। इसको इंग्लिश वाली बुक में थोड़ा देखते हैं।
हम्म यहाँ भी यम है, देखिए यही गड़बड़ हो रहा है। मतलब जो सॉल्युबिलिटी है विलेयता, अगर सॉल्यूबल है यानी विलेय है तो इसका मतलब ये है कि उसकी सॉल्युबिलिटी यानी विलेयता 0.1 मोलर से ज़्यादा है। अगर स्लाइटली विलेय है तो जो सॉल्युबिलिटी है वो 0.1 मोलर से कम और 0.1 मोलर से ज़्यादा होती है। ये स्थिति है। और अगर स्पायरिंगली सॉल्यूबल है यानी अल्प विलेय है तो सॉल्युबिलिटी 0.01 मोलर से कम होगी। ध्यान दीजिए, ये बीच वाली स्थिति में 0.1 मोलर से कम या 0.1 मोलर से 0.01 मोल से मोलर से ज़्यादा होगी। सॉल्युबिलिटी 0.1 मोलर से कम होगी और 0.01 मोलर से ज़्यादा होगी। इसको ध्यान देना। तो यहाँ पर भी देखिए मोलर है, मोलर ये यम होना चाहिए, भूल गया है। और अल्प विलेय यानी स्पायरिंगली सॉल्यूबल जो है उसके लिए विलेयता 0.01 से भी कम है। तो 0.1 से ज़्यादा है तो सॉल्यूबल 0.1 से कम और 0.01 से ज़्यादा है तो अल्प विलेय, और अगर विलेयता 0.01 से भी कम है तो इसे स्पायरिंगली सॉल्यूबल या अल्प विलेय कहेंगे। अब हम इन विलेय आयनिक लवण तथा इनके संतृप्त जलीय विलयन के बीच SAMYAVASTHA पर विचार करेंगे। तो जो यही आयनिक साल्ट हैं और इनके जो संतृप्त विलयन हैं के बीच SAMYAVASTHA पर विचार करेंगे। अब देखिए यहाँ पर शब्द आ गया संतृप्त विलयन, सैचुरेटेड सॉल्यूशन इसको अंग्रेजी में बोलेंगे। तो इसके बारे में पहले समझ लें। तो देखिए सैचुरेशन का क्या मतलब होता है। जैसे हम आपको पढ़ाते रहते हैं, पढ़ाते पढ़ाते अगर दो घंटा पढ़ाएं तो कहते नहीं कि सैचुरेशन आ गए है, अब थोड़ा ब्रेक चाहिए। तो उसका मतलब ये होता है कि अब इससे ज़्यादा दिमाग में ज्ञान को भरने की अभी प्रक्रिया स्थिति नहीं है, मतलब भर चुका है। इसी प्रकार से कोई विलायक यानी सॉल्वेंट है, उसमें कोई विलेय यानी सॉल्यूट डाला जा रहा है, डालते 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 इतना घोलते चले जाए कि अब उसमें घुलने की क्षमता खत्म हो जाए, घुलने की क्षमता खत्म हो जाए। और फिर आप उसको गर्म करें। जब गर्म करेंगे तो हमने पढ़ा है कि गर्म करने से सॉल्युबिलिटी बढ़ जाती है यानी विलेयता बढ़ जाती है, तो फिर थोड़ा बहुत घुलेगा।
और घुलता चला जाएगा। फिर एक स्थिति आ जाएगी कि फिर बंद हो जाएगा घुलना। अब उसको हम रख दें ठंडा होने के लिए। तो गर्म होने पर जो घुला था, जब ठंडा होगा विलयन तो जितना घुला था गर्म होने पे वो सब नीचे बैठ जाएगा। अब उसको छान लीजिए जो नीचे बैठ गया। तो ये जो विलयन बचा, ये संतृप्त विलयन है, यानी सैचुरेटेड विलयन, कि अब इसमें और अधिक विलय नहीं घोला जा सकता है। तो इसको हम क्या बोलते हैं? संतृप्त विलयन, या अंग्रेजी में सैचुरेटेड सॉल्यूशन। अब यहाँ पर संतृप्त जलीय विलयन की हम बात करेंगे। सब जगह देखे पानी ही आ रहा है, तो सैचुरेटेड वाटर सॉल्यूशन है, माने सॉल्वेंट पानी है जिसमें कोई साल्ट डाला जा रहा है। तो अब हम आयनिक लवण के संतृप्त जलीय विलयन के बीच SAMYAVASTHA यानी EQUILIBRIUM पर विचार करेंगे। तो सबसे पहले हमारा आ जाता है विलेयता गुणनफल। विलेयता गुणनफल, इसको अंग्रेजी में सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट बोलते हैं। सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट कांस्टेंट, क्योंकि कांस्टेंट है तो कांस्टेंट भी लगा दिए। तो सॉल्युबिलिटी विलेयता, विलेयता गुणनफल स्थिरांक यानी सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट कांस्टेंट, ये हो गया। तो अब देखिए कोई एक साल्ट लेकर के, हमने आपको बताया साल्ट का मतलब जो अम्ल और क्षार के उदासीनीकरण से प्राप्त हो, एसिड और बेस के न्यूट्रलाइजेशन से जो प्राप्त हो उसे हम साल्ट कहेंगे। तो विलेयता गुणनफल स्थिरांक यानी सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट कांस्टेंट। तो आइए बेरियम सल्फेट सदृश ठोस लवण को जो इसके संतृप्त जलीय विलयन के संपर्क में है पर विचार करें। तो सोडियम सल्फ, बेरियम सल्फेट से यहाँ पूरा हम लोग समझेंगे। तो कह रहा है अघुलित ठोस तथा इसके संतृप्त विलयन के आयनन के आयन के मध्य SAMYAVASTHA को निम्नलिखित समीकरण द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। ध्यान दीजिए, संतृप्त विलयन, संतृप्त विलयन, जब विलयन संतृप्त होगा यानी सैचुरेटेड होगा तभी हम सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट कांस्टेंट की बात करेंगे। तो ध्यान दीजिए, संतृप्त विलयन को अंडरलाइन करिए कि जब संतृप्त विलयन होगा तभी विलेयता गुणनफल स्थिरांक यानी सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट कांस्टेंट की बात होगी, इसके पहले नहीं होगी। यही ध्यान देना है, गलती मत करना, यही सब गलतियां हो जाती हैं। तो देखिए यहाँ पर B A S O four solid है, EQUILIBRIUM, रिवर्सिबल रिएक्शन है तो B A positive plus aqueous plus S O four minus two aqueous, यानी पानी में डाला जा रहा है। देखिए जल लिख भी दिया है तभी यहाँ पर एक्वस आया है। तो SAMYAVASTHA स्थिरांक निम्नलिखित समीकरण द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। सेम वैसे ही के बराबर प्रोडक्ट के कंसंट्रेशन अपान रिएक्टेंट, तो यहाँ पर प्रोडक्ट हो गया B A plus two S O four minus two upon B A S O four. अब देखिए शुद्ध ठोस पदार्थ की सांद्रता स्थिर रहती है, सॉलिड की कांस्टेंट होती है, तो इसको नहीं लेंगे तो के एस पी इक्वल टू हो जाएगा के B A S O four, ये कांस्टेंट हो गया, तो ये हो जाएगा, केवल ये बचेगा बी ए प्लस टू और S O four minus two. ध्यान दीजिए बेरियम आयन में पानी भी है और बेरियम भी है, जहां पर दो चीज होंगी वही लिया जाता है। जैसे पानी है एच टू ओ लिक्विड इधर लिखते उसको भी नहीं लिया जाता क्योंकि पानी अकेला है, सॉलिड भी नहीं लिया जाता क्योंकि सॉलिड अकेला है। अकेली चीज हम नहीं लेंगे इसमें, पूरी चैप्टर में जो पढ़े हैं उसमें अकेली चीज नहीं लेते, ध्यान दीजिए। या तो फिर वो गैस अवस्था में, तो गैस में जो लिए थे EQUILIBRIUM में वो एक अलग मुद्दा हो गया, लेकिन अकेली चीज नहीं लेते, इसको इस तरह समझिए। तो B S O four solid है, कांस्टेंट होगा इसके लिए EQUILIBRIUM, इसलिए EQUILIBRIUM कांस्टेंट है, कंसंट्रेशन इसकी कांस्टेंट रहेगी B S O four solid की, इसलिए नहीं लिखा गया। अब देखें सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट कांस्टेंट, तो सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट, सॉल्युबिलिटी का पहला अक्षर यस, प्रोडक्ट का पी, तो यस पी लिख दिया। तो के एस पी को विलेयता गुणनफल स्थिरांक या विलेयता गुणनफल कहते हैं। उपरोक्त समीकरण में के एस पी का प्रयोग प्रायोगिक मान दो सौ अट्ठानवे केल्विन पर एक दशमलव एक गुणे दस की घात माइनस दस है। इसका अर्थ यह है कि ठोस बेरियम सल्फेट जो अपने संतृप्त विलयन, ध्यान दीजिए सॉल्व सैचुरेटेड सॉल्यूशन के साथ SAMYAVASTHA में है, के लिए बेरियम तथा सल्फेट आयनों की सांद्रताओं का गुणनफल इसके विलेयता गुणनफल स्थिरांक के तुल्य। तो ध्यान दीजिए सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट की बात सैचुरेटेड सॉल्यूशन में ही होगी। और देखिए चूंकि टेम्परेचर बढ़ाने पर विलेयता बढ़ती है, इसलिए टेम्परेचर भी दिया है कि भैया दो सौ अट्ठानवे केल्विन पर यह बात की जा रही है, घूमना मत कि टेम्परेचर बदलेगा तो वो स्थिति भी बदल जाएगी। तो देखिए यहाँ पर दो सौ अट्ठानवे केल्विन टेम्परेचर पर K S P one point one into ten power minus ten है, टेम्परेचर को ध्यान दीजिए। तो इस प्रकार से जो है विलेयता गुणनफल हमको पता चल गया कि आखिर क्या होता है। तो B A S O four के लिए देखिए यह निकाला गया है, ये बी एस ओ फोर के लिए है, अन्य चीज के लिए चेंज हो जाएगा। ये देखिए बी एस ओ फोर इधर आ गया है तो के बी एस ओ फोर लिखा है, बराबर इतना हो जाएगा और यही के एस पी है। तो चूंकि ये कांस्टेंट है तो इसको फिर भी इस तरह लिखा है, जो चीज है उसको लिख दिया गया है। अब देखिए आगे क्या कह रहा है, कह रहा है कि इन दोनों आयनों की सांद्रता बेरियम सल्फेट के मोलर विलेयता के बराबर होती है, यदि मोलर विलेयता यस हो तो। तो देखिए दोनों आयन जो बी ए प्लस टू और S O four minus two बने हैं तो इनका जो कंसंट्रेशन है वो मोलर विलेयता के बराबर होता है। तो अगर इसको हम एक कैपिटल एस से लिखें तो क्या हो जाएगा, देखिए विलेयता गुणनफल one point one into ten to power minus ten हमको बताया गया है दो सौ अट्ठानवे केल्विन पर, अभी ऊपर पढ़ें तो ये हो जाएगा बी ए की भी बी ए प्लस टू की एस मान लिए और S O four minus two की भी एस मान लिए, तो ये हो गया एस स्क्वायर। तो जब एस स्क्वायर बराबर इतना होगा तो एस बराबर क्या होगा, इसका रूट हो जाएगा। तो रूट निकल के आया one point zero five into ten to power minus five. इस प्रकार बेरियम सल्फेट की मोलर विलेयता कितनी हो गई, one point zero five into ten power minus five mole per litre होगी। तो इस प्रकार से हम लोग निकालते हैं। अभी एग्जाम्पल में और अच्छा क्लियर हो जाएगा और क्वेश्चन भी करेंगे। तो वही कह रहा है कि कोई लवण वियोजन के फलस्वरूप यानी डिसोसिएशन यानी आयनों में टूटने के फलस्वरूप भिन्न भिन्न आवेशों वाले दो या दो से अधिक ऋणायन या धनायन दे सकता है। तो ये भी हो सकता है कि दो या दो से अधिक पॉजिटिव और निगेटिव आयन दे दे। उदाहरण के लिए हम आइए हम जिरकोनियम सल्फेट यानी जेड आर प्लस फोर का whole thrice P O four minus three का होल फोर्थ सदृश लवण पर विचार करें, जो चार धनायनों वाले तीन जिरकोनियम आयनों एवं तीन ऋणावेश वाले चार फास्फेट आयनों में वियोजित होता है। तो जेड आर प्लस फोर का होल थ्राइस और P O four minus three का होल फोर्थ, इस तरह के लवण पर विचार करें तो जब ये टूटेगा तो हमारा क्या होगा, देखिए टूट रहा है यहाँ पर, तो ये चार इसमें जाएगा, तो, तो यहाँ पर देखिए जेड आर प्लस फोर के तीन आयन है, तो जेड आर प्लस फोर के लिए थ्री एस हो गया। P O four minus three के फोर आयन है, तो P O four minus three के लिए फोर एस हो गया सॉल्युबिलिटी। तो वही कह रहा है कि कि जो जिरकोनियम है, आइए हम जिरकोनियम फास्फेट यानी जेड आर प्लस फोर का whole thrice P O four minus three का होल फोर सदृश लवण पर विचार करें जो चार धनायनों वाले तथा तीन जिरकोनियम आयनों एवं तीन ऋणायनों वाले चार फास्फेट आयनों में वियोजित हो जाता है। तो तीन ऋण होंगे, तीन ऋण है और चार है पीओ फोर, तो चार फास्फेट आयनों में वियोजित होता है और चार धनायनों वाले तीन जिरकोनियम आयन, तो चार धनावेश वाले तीन जिरकोनियम आयनों में वियोजित होता है। यदि जिरकोनियम फास्फेट की मोलर विलेयता यस हो तो हम इस यौगिक के रस समीकरण मितीय अनुपात को इस प्रकार से लिख सकते हैं, यानी स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट के आधार पर कैसे लिखेंगे हम लोग। तो देखिए जेड आर प्लस फोर हमारे तीन है तो थ्री एस लिख दिया, P O four minus three हमारे चार हैं तो फोर एस लिख दिया। तो अब अगर हम के एस पी निकालना चाहें तो कैसे निकालेंगे, थ्री एस ये जिरकोनियम आयन थ्री एस तीन एस है और तीन है तो क्यूब कर दिया, और फोर एस हमारे ये चार हैं देखिए तो फोर एस और इसका फोर कर दिया, मतलब जो ये है वही पावर में चला जाएगा और सॉल्युबिलिटी में भी रहेगा, पावर में भी रहेगा, सॉल्युबिलिटी में भी रहेगा। तो देखिए तीन है तो थ्री एस है और पावर में भी थ्री है, फोर है तो फोर एस है और पावर में भी फोर है। तो ये हो गया हमारा, ये इसका क्यूब करेंगे, इसका फोर करेंगे तो आ जाएगा उनहत्तर सौ बारह यस की पावर, गुणा करने में पावर जुड़ती है तो सात हो गए। तो यस सॉल्युबिलिटी अगर निकालें तब ये पूरा इधर आ जाएगा, तो के एस पी अपान थ्री की पावर थ्री इंटू फोर की पावर फोर और इन सब की पावर हो जाएगा, ये ऊपर है नीचे जाएगा तो वन बाई सेवन हो जाएगा। तो ये हमारा आ गया के एस पी अपान उनहत्तर सौ बारह की पावर वन बाई सेवन। तो कह रहा है यदि किसी ठोस लवण जिसका सामान्य सूत्र एम एक्स पी पॉजिटिव और की पावर पी प्लस और एक्स वाई की पावर माइनस क्यू हो, जो अपने संतृप्त विलयन के साथ SAMYAVASTHA में हो तथा जिसकी मोलर विलेयता यस ही हो, तो निम्नलिखित समीकरण द्वारा व्यक्त किया जा सकता है। अब देखिए कि यूनिवर्सल जो है समीकरण निकाला, जैसे बी एस फोर के लिए निकाला, इसके लिए, तो ये सब एग्जाम्पल दिए कि आप निकालना सीख जाएं। अब देखिए बता रहा है कि जिस तरह निकालना है तो इस हिसाब से अब हम किस फार्मूले का इस्तेमाल करेंगे। तो हम एक ये जनरल फार्मूला बना लेते हैं, इसी का हमेशा इस्तेमाल करेंगे।
ये फार्मूला हमारा निकल के आ गया। M X X Y type का कोई साल्ट है और इसका सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट निकालना है तो यस रिवर्स रिवर्सिबल का साइन हो गया। अब ये यक्स है तो यक्स इसका स्टिकियोमेट्रिक कोफिशिएंट होगा, यम पावर पी पॉजिटिव है एक्वस, अगर पानी में डाला जाएगा तो इस तरह टूटेगा। प्लस ये कैसे टूटेगा, वाई एक्स की पावर माइनस क्यू एक्वस, यहाँ एक्स इन एक्स निगेटिव और पी पॉजिटिव, यहाँ पर एक्स इंटू पी पॉजिटिव यानी एक्स निगेटिव और पी पॉजिटिव होना चाहिए। इसको इंग्लिश में देखते हैं। इसके कहने का मतलब ये है कि यक्स के साथ ये पी पॉजिटिव वाला यानी पहले जो stoichiometric coefficient into power equal to stoichiometric coefficient into power, ये कह रहा है कि यहाँ यक्स इंटू ये यक्स हमारा स्टिकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है, रस समीकरण मिति अनुपात जिसको कहते हैं। तो ये जो है जो पहले है वो गुणे पावर, तो पहले जो है उसमें पावर का गुणा करना है। इसी प्रकार इसमें देखिए जो पहले है उसमें पावर का गुणा, और ये दोनों बराबर होंगे। हम हर जगह यही तो पढ़े हैं कि ये दोनों बराबर होंगे, ऊपर से नीचे तक पढ़ते चले आए। ऐसे देखिए थ्री एस है तो चार है तो चार तीन बारह, इसमें यहाँ पर फोर एस है तो यहाँ माइनस थ्री है, चार तीन बारह, दोनों तरफ बराबर है कि नहीं, प्लस माइनस। तो वही बात यहाँ पर कह रहा है। अब देखिए आगे कह रहे हैं कि तथा इसका विलेयता गुणनफल स्थिरांक निम्नलिखित समीकरण द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। तो देखिए K S P equal to M P की पावर प्लस और ये स्टिकियोमेट्रिक कोफिशिएंट का क्यूब हो, पावर हो जाएगा, तो ये जो गुणा में होगा वो पावर में जाएगा। इसी प्रकार x की पावर माइनस क्यू और जो गुणा में है वो पावर में जाएगा। तो ये हो गया हमारा x यस की पावर x और यस वाई की पावर y, जो पावर में होगा वो गुणा होगा विलेयता में और पावर में भी रहेगा, तो जो पावर में है उसका पहले गुणा होगा। जब क्वेश्चन करेंगे तो बड़ा आसान हो जाएगा, जो पावर में पहले गुणा होगा। तो ये हो जाएगा x, x की पावर x, y, y की पावर x और ये दोनों का यस है तो यस, अब जैसे यस यस का गुणा स्क्वायर होता था तो दोनों की पावर जुड़ेंगी x प्लस वाई, तो ये S x plus Y equal to K S P, और ये पूरा इधर आएगा तो के एस पी अपान ये इतना आ जाएगा, एक्स की पावर एक्स वाई की पावर वाई। तो यस इक्वल टू हो गया के एस पी अपान एक्स की पावर एक्स इंटू वाई की पावर वाई, और ये पूरा इधर आ जाएगा तो ये इसमें ऊपर पावर में है तो वन अपान में चला जाएगा, तो one upon x plus Y हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग के एस पी निकालेंगे इसके लिए। तो इसको भी बॉक्स में बंद कर दें। इस प्रकार ये चीज हमें प्राप्त होती है। तो वही कह रहा है कि समीकरण में जब एक या अधिक स्पीसीज की सांद्रता उनकी SAMYAVASTHA सांद्रता नहीं है, तब केएसपी को क्यूएसपी से व्यक्त किया जाता है। ध्यान दीजिए, फिर एक नई गणित आ गई कि समीकरण में जब एक या अधिक स्पीसीज की सांद्रता उसकी SAMYAVASTHA सांद्रता नहीं है, तब केएसपी को क्यूएसपी से व्यक्त किया जाता है। जैसे वहां पर क्यू IQUILIBRIUM पढ़ते थे, है वो क्यू पढ़ते थे, SAMYAVASTHA भागफल जिसको कहते थे, वही कहानी यहाँ पर आ गई कि अगर EQUILIBRIUM की कंडीशन नहीं है, क्योंकि ये साइन EQUILIBRIUM का है, तो EQUILIBRIUM की कंडीशन नहीं है तो केएसपी जो हम यहाँ पर लिख रहे हैं इसको क्यूएसपी लिखते हैं। देखें इकाई 762 ये दिया गया है वहां भी। तो स्पष्ट है कि SAMYAVASTHA पर केएसपी क्यूएसपी होता है, किंतु अन्य परिस्थितियों में यह अवक्षेपण या विलयन यानी डिजोल्यूशन प्रक्रियाओं का संकेत देता है। तो अगर EQUILIBRIUM की कंडीशन है तो केएसपी क्यूएसपी के बराबर होगा तथा अन्य स्थितियों में यह अवक्षेपण या विलयन प्रक्रियाओं का संकेत देता है। अवक्षेपण का मतलब कि नीचे बैठ जाएगा, तो बैठेगा कब, इसको थोड़ा इंग्लिश में देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर कह रहा है but over why overview it give the direction of the process of precipitation और डिजोल्यूशन, यानी प्रक्षेपण या विलयन। तो कहने का मतलब यह कि या तो जम के नीचे बैठ जाएगा या फिर और घुलेगा। तो जम के नीचे कब बैठेगा, जब विलयन संतृप्त होगा यानी सैचुरेटेड होगा, तो हमने बताया था कि उससे ज्यादा अब नहीं घुलेगा। या विलयन संतृप्त नहीं है और केएसपी ज्यादा है क्यूएसपी से तो और घुलता चला जाएगा, मतलब और घुलेगा। तो जैसे पीछे समझते थे वही कंडीशन यहाँ पर हो गई है, बस और कुछ भी चेंज नहीं है। अब देखिए सारणी आ गई है, इसमें केएसपी की वैल्यू दी गई है, तो इसे याद करने की कोई जरूरत नहीं है। अब हम आगे देखते हैं। आगे आ जाता है आयनिक लवणों की विलेयता पर समायन प्रभाव। तो आयनिक साल्ट जो है उनकी सॉल्युबिलिटी पर कॉमन आयन का क्या इफेक्ट है, ये हम आगे पढ़ेंगे। तो फिलहाल आज यहीं तक।